हेलो दोस्तों and welcome back my channel. जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि 31 जुलाई लास्ट डेट है crypto tax भरने के लिए। और हाँ, crypto tax रूल तो आपको पता ही होगा, फ्लैट 30% टैक्स आपको देना होगा। और एक चीज आप ध्यान से सुनिएगा, फ्लैट 30% टैक्स एक्सचेंज नहीं काटेगा, वो सिर्फ 1% TDS काटेंगे। 30% टैक्स आपको खुद से देना होगा। तो 1 अप्रैल 2022 से लेकर 30 मार्च 2023 इस साल का पूरा रिकॉर्ड आपको वहां पर देना होगा कि किस किस ट्रांजेक्शन में आपका कितना प्रॉफिट हुआ है। तो अगर आप कोई CA करते हैं या फिर खुद से crypto tax फिल करते हैं तो वहां पर आपको पूरा रिकॉर्ड बताना होगा कि किस किस ट्रेड में हमारा प्रॉफिट हुआ और किस किस ट्रेड में हमारा लॉस हुआ। तो आपको कैसे पता चलेगा कि किस ट्रांजैक्शन में हमारा प्रॉफिट हुआ है, क्योंकि सरकार का कहना है कि हमें लॉस वाले ट्रेड से मतलब नहीं है, लॉस हुआ तो वो आपका, हमें सिर्फ आप वो वाला ट्रांजैक्शन डेटा दीजिए जिसमें आपका प्रॉफिट हुआ है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से ट्रांजैक्शन में हमारा प्रॉफिट हुआ है? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप crypto tax को कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आपको मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो Binocs के वेबसाइट पे आ जाएंगे। और इसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये वीडियो कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। Binocs में आपको इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ से टैक्स कैलकुलेट करना बहुत ही आसान है और फ्री है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है फ्री साइन अप का, यहाँ पर आपको साइन अप कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर साइन अप करके रखा हुआ है। सिंपली आपको ईमेल आईडी, नाम वगैरह डालना है, उसके बाद साइन अप हो जाएगा। अभी मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ अपने ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हैं आपको कुछ इस तरीके का यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर आपको कोई कंफ्यूजन है crypto tax को लेकर तो आप यहाँ पर इनके जो एग्जीक्यूटिव है, जो कि कस्टमर सपोर्ट है इनका, उनसे आप यहाँ पर डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप यहाँ पर crypto tax को कैलकुलेट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना एक्सचेंज या फिर अपना चेन या फिर अपना वॉलेट को सिलेक्ट करना है। और मैं आपको बता दूँ 100 से भी ज़्यादा एक्सचेंज, चेन, वॉलेट यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, जैसे कि बिट, BNS, Ethereum, Polygon, Wazirx। तो अभी मैं Wazirx पे करके बताने वाला हूँ क्योंकि जो हमारा crypto tax है वो इंडियन एक्सचेंज के ऊपर ही है, अभी तो बाइनेंस वगैरह पे नहीं आया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Wazirx को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही आप Wazirx को सिलेक्ट करते हैं, अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपका जो यहाँ पर CSV file है वो आपको यहाँ पर देना होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं CSV file. तो अब ये CSV file क्या होता है, और एक और तरीका है जो कि है API sink. तो दो तरीका आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा साइड में कुछ इंस्ट्रक्शन भी है जिसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, पर मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें CSV file की, CSV file वो होता है जहाँ पर आपका जो ट्रांजेक्शन है वो सारा रिकॉर्ड होता है। तो यहाँ पर जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है 1 अप्रैल 2022 से लेकर 30 मार्च 2023 के बीच में हमें सारा ट्रांजैक्शन यहाँ पर देना होगा। तो उसके लिए हम चलते हैं Wazirx के ऐप में। सिंपली आपको आ जाना है Wazirx के ऐप में। ऊपर में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, लोगो, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपको एक ऑप्शन मिलेगा फीस एंड ट्रेड्स का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड ट्रेडिंग रिपोर्ट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ट्रेडिंग रिपोर्ट और GST invoice. तो सिंपली आपको ट्रेडिंग रिपोर्ट पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डेट चुनना है कि कब से लेकर कब तक का आपको ट्रेडिंग रिपोर्ट चाहिए। हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है लास्ट 2022 से लेकर 2023 के बीच, इसके बीच में हम क्लिक कर देंगे। हमें अपना एक्सचेंज का जो ट्रेड है जितने भी, वो चीज़ हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अगर आपको P2P का ट्रेड भी चाहिए तो भी आप यहाँ से टिक कर सकते हैं। इसके अलावा डिपॉजिट एंड विड्रॉल का भी ऑप्शन है, वो भी आप टिक कर सकते हैं। या फिर सारा जो ऑप्शन है वो आप सारा एक बार में टिक कर दीजिए और जितना भी ट्रेड हुआ है वो सारा चीज़ आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर सारा चीज़ को टिक कर देंगे क्योंकि हमें सारा रिकॉर्ड चाहिए, चाहे वो P2P का हो गया या फिर एक्सचेंज से जितना हमने ट्रेड किया है या फिर हमने यहाँ से कोई ट्रांसफर किया है, तो वो सारा रिकॉर्ड हमें यहाँ से चाहिए। उसके बाद रिक्वेस्ट ट्रेडिंग रिपोर्ट पे हम क्लिक कर देते हैं। तो अभी देख सकते हैं हमारा जो ट्रेडिंग रिकॉर्ड है वो यहाँ पर प्रिपेयर हो रहा है। प्रिपेयर होने के बाद थोड़ी देर के बाद आपके ईमेल आईडी पे यहाँ पर एक मैसेज जाएगा। जो भी ईमेल आईडी आपने Wazirx में रजिस्टर करके रखा हुआ है, सिंपली आपको इसको चेक करना है। वहां पर आपको अपनी CSV file देखने को मिल जाएगी। इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अभी आप यहां पर देख सकते हैं तुरंत हमारा जो Wazirx का ट्रेडिंग रिपोर्ट है वो यहाँ पर आ चुका है। ये मेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, टाइम वगैरह। नीचे आप यहाँ पर आएंगे तो congrats your trading report is ready. यहाँ पर आपको एक एक्सेल फाइल भी देखने को मिल जाता है जिसको आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमने डाउनलोड पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पर हमारी जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। फाइल डाउनलोड होने के बाद उसको आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करेंगे और वो जो फाइल है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर अपलोड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो डेटा है उसको आप इंपोर्ट डेटा पे क्लिक करके अभी जो Binocs है वो यहाँ पर डेटा को एनालाइज कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं वेटिंग टू इंपोर्ट यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। तो एक फाइल हमने यहाँ पर इंपोर्ट कर दी है। जैसे यहाँ पर ये एनालाइज कर लेता है आपका सारा जो डेटा है वो यहाँ पर मिल जाएगा, जितना आपका प्रॉफिट हुआ है, जितना आपका लॉस हुआ है, क्या क्या चीज़ आपने किया है, तो वो सारा चीज़ आपका Binocs में देखने को मिल जाएगा। अभी आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो अभी दोस्तों हमारी फाइल यहाँ पर इंपोर्ट हो चुकी है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ट्रांजैक्शन हुआ है, फाइल वगैरह यहाँ पर आपको सब चीज़ शो हो रहा होगा। इसके अलावा अगर आपको अपना टैक्स रिकॉर्ड जानना है तो आपको यहाँ पर टैक्सेस में आना है और यहाँ पर आपको अपना कैपिटल गेन, कैपिटल लॉस या फिर इनकम, TDS कितना कटा है वो सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा ट्रांजेक्शन में जाके आप सारे ट्रांजेक्शन देख सकते हैं जितने आपने Wazirx के अंदर या फिर अपने एक्सचेंज के ऊपर किए हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं 205 ट्रांजेक्शन हमने किए हैं। सारा चीज आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर आपको अपना टैक्स रिकॉर्ड चाहिए पूरा तो आप यहाँ टैक्सेस में आएंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट टैक्स रिपोर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी जो टैक्स रिपोर्ट है वो यहाँ पर डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। तो देख सकते हैं नीचे डाउनलोड होना शुरू हो गई है। इसको ओपन पे क्लिक करके हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो टैक्सेबल इनकम रिपोर्ट है यहाँ पर खुल के आ चुकी है। अगर आप इसको लैपटॉप या फिर अपने पीसी में खोलेंगे तो ज़्यादा अच्छी तरीके से दिखाई देगा। जितना आपका कैपिटल का गेन हुआ है वो सारा चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर कैपिटल लॉस का ऑप्शन है, तो जितना आपका लॉस हुआ है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मेरा Wazirx का अकाउंट नया है और ख़ासकर इस साल के अंदर मैंने उतना ट्रांजैक्शन नहीं किया है क्योंकि मैं इंडियन एक्सचेंज बहुत कम ही यूज़ करता हूँ। ITR income पे आप क्लिक करेंगे तो ये जो इनकम है वो सारा चीज़ आपको दिखा रहा है, जो कि हमें रेफरल के तौर पे यहाँ पर मिला है, बोनस के तौर पे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा ITR schedule ये भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जो एसेट का बैलेंस है, इसके अलावा जो एक्सचेंज का ट्रेड है, वॉलेट है, वो सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मेरे ख्याल से देखा जाए तो आपको सारा चीज़ जो जो आपने Wazirx के अंदर या फिर अपने एक्सचेंज के अंदर किया है वो सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और हाँ, मैं आपको ये रिपोर्ट मोबाइल में दिखा रहा हूँ, अगर आप पीसी में खोलेंगे तो ज़्यादा अच्छी तरीके से आपको दिखाई देगा। और मेरा जो Wazirx का वॉलेट है वो बिल्कुल नया है, इसलिए ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं है, पर हाँ आपका पुराना होगा तो सारा चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर अगर आप 500 ट्रांजेक्शन करते हैं तो ये फ्री रहेगा। और उसके अलावा 500 ट्रांजेक्शन से ज़्यादा अगर आपका ट्रांजेक्शन हो रखा है तो आपको 69 रुपये पर मंथ का प्लान लेना पड़ेगा। तो उसमें आप 500 से लेकर 2000 तक का ट्रांजेक्शन मैक्सिमम कर पाएंगे। और 2000 से भी ज़्यादा है तो 129 रुपये का इनका प्लान है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जहाँ पर आप 2000 से लेकर 5000 तक का ट्रांजैक्शन यहाँ पर कर सकते हैं। और अगर आपको 5000 से भी ज़्यादा ट्रांजैक्शन है तो उसके लिए आप कस्टम प्लान का भी ऑप्शन ले सकते हैं, जो कि उनसे बात करके आपको वो अपना एक प्लान दे देंगे। मेरे ख्याल से 500 वाला भी काफ़ी है, लेकिन हाँ अगर आपका 500 से ज़्यादा है तो फ्री वाला छोड़ के आप 69 रुपये पर मंथ यहाँ पर प्लान ले सकते हैं। बाकी मैं तो अभी प्लान वगैरह नहीं लिया हूँ क्योंकि मेरा जो ट्रांजैक्शन है वो कम है इंडियन एक्सचेंज में। बाकी यहाँ जो Binocs है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, एक्यूरेट है काफ़ी। यहाँ पर जो टैक्स रिपोर्ट है वो आपको मिल जाता है, जो कि आप अगर ITR return file करते हैं तो ये जो टैक्स रिपोर्ट है वो आपको वहाँ पर फिल करना होगा। तो इस तरीके से आप अपना टैक्स रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों Binocs की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे आपको ऐसी वीडियो में। Bye bye, see you next time.